Hello everybody, welcome to Mystic World 1111। ये आप लोगों की collective reading है और आज हम करने जा रहे हैं breakup separation situation पर। सो, जो लोग स्पेशली ब्रेकअप में हैं या सेपरेशन में हैं अपने पार्टनर से, आज की रीडिंग ख़ास तौर पर उनके लिए है। सो, हम देखेंगे कि इस ब्रेकअप में, सेपरेशन के पीरियड में आपके पर्सन की क्या फीलिंग्स हैं, वो क्या सोच रहे हैं और क्या वो इस ब्रेकअप को ख़त्म करने के लिए, सेपरेशन को ख़त्म करने के लिए कोई एक्शन लेंगे या नहीं, क्या इरादा है उनका। सो, ये सब हम जानेंगे। ये बिल्कुल timeless रीडिंग है, जब भी आपकी नज़र से गुजरेगी आपका उस वक्त का मैसेज होगा। सो, शुरुआत से पहले मैं हमेशा आपसे कहती हूँ कि कार्ड्स पॉसिबिलिटीज़ बताते हैं, आपकी Final Destination सिर्फ डिवाइन सोर्स को पता है, सिर्फ डिवाइन सोर्स को पता है कि फाइनली आपकी लाइफ में क्या होना है। इसलिए आप लोगों ने अपने दिल और दिमाग को ओपन रखकर इस रीडिंग को देखना है। इसके अलावा मेरे जितने भी सब्सक्राइबर्स हैं, thank you so much आप सबके प्यार और सपोर्ट के लिए। I truly deeply appreciate each one of you and I love you all. So अगर आप नए हैं मेरे चैनल पर, आपने भी इसको सब्सक्राइब करना नहीं भूलना है। पसंद आए तो लाइक भी कर दीजिएगा और share भी कर दीजिएगा। सो अब हम स्टार्ट करते हैं आज की रीडिंग और सबसे पहले हम आपके कनेक्शन की ओवरऑल एनर्जी देखेंगे और सिक्स कार्ड्स होंगे आपके कनेक्शन की ओवरऑल एनर्जी के लिए। सो लेट्स सी। सो हमारे पास है secrets, darkness, true love, light, abandoned and divine timing. So देखिए कि आप लोग डेफिनेटली इस वक्त सेपरेशन में हैं, breakupsituation है, तो इस वक्त आप लोग डार्कनेस में हैं। हो सकता है कि आपके पर्सन के कुछ सीक्रेट्स हैं जो आप नहीं जानते हैं, but this is true love आपके लिए मैसेज आ रहा है, या आप उनसे बहुत प्यार करते हैं ट्रूली। अभी हम उनकी फीलिंग्स देखेंगे कि वो क्या फील कर रहे हैं इस सेपरेशन में। सो, आप लाइट की तरफ ज़रूर जाएंगे, यानी पॉजिटिविटी की तरफ, बेहतरी की तरफ। होप है अभी भी आपकी सिचुएशन में, इसका ये मतलब भी है। सो, आपको इस वक्त अबैंडन्ड फील हो रहा है, मे बी आपके पर्सन को भी अबैंडन्ड फील हो रहा है, बट हर चीज़ डिवाइन टाइम में हो रही है और डिवाइन टाइम में ही होगी। सो, इसका ये मतलब है कि divine timing is at work in your love life. So let's see आपके पर्सन क्या सोच रहे हैं, क्या फील कर रहे हैं इस सेपरेशन में। सो, आपको बहुत ज़्यादा लेफ्ट आउट फील हो रहा है, अकेलापन फील हो रहा है, obviously with the abandoned card. So we have Knight of Pentacles. So इरादा है आपके पर्सन का आपकी तरफ आने का। Six of Wands, Nine of wands. सो यहाँ पर एरीज, लियो, सैजिटेरियस है, टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉर्न है, नाइन ऑफ कप्स, ये Pisces, Cancer, Scorpio, and bottom of the deck पर पेज ऑफ वॉन्ड्स अगेन ये आ गई है fire energy, colour yellow, colour orange किसी के लिए इम्पॉर्टेंट हो सकता है। सो ये स्टार साइंस है, लेकिन मैं हमेशा आपसे कहती हूँ कि रिगार्डलेस ऑफ स्टार साइंस अगर एनर्जी आपसे मैच होती है तो बिल्कुल आपकी रीडिंग है। आपने एनर्जी पे फोकस करना है, स्टार साइंस पर नहीं। सो नाइन नाइन किसी के लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है। सो क्लियरली हमें ये नज़र आ रहा है कि आपके पर्सन ऑब्वियसली आपके साथ कनेक्शन को सक्सेसफुल बनाना चाहते हैं, आपसे कांटेक्ट भी करेंगे। ये इनविटेशन भी हो सकता है, हो सकता है कि आपको कहीं पर इनवाइट करें। सो, आप उनकी विश फुलफिलमेंट है विद द नाइन ऑफ कप्स, इसमें कोई शक नहीं है, बट स्ट्रगल है। इस वक्त ये इंसान बहुत ज़्यादा गार्डेड हैं और उसका मेन रीज़न ये हो सकता है कि मे बी आपके सवालों का जवाब नहीं है उनके पास, मे बी उनकी ज़िंदगी में कुछ स्ट्रगल चल रही है और ये सीक्रेट है आपसे, आपको उन्होंने नहीं बताया हुआ है कि उनकी ज़िंदगी में क्या स्ट्रगल चल रही है, उनकी पर्सनल लाइफ में क्या क्या प्रॉब्लम्स चल रहे हैं। ये भी हो सकता है कि आपके पर्सन बहुत, उन्होंने एक अलोन ज़िंदगी गुजारी है और वो अकेले रहते हैं, फैमिली के साथ नहीं रहते हैं और लाइफ एक एक स्ट्रगल है। मतलब एक आम इंसान से ज़्यादा मे बी आपके पर्सन ने अपनी लाइफ में स्ट्रगल की है और मे बी उन्होंने अपने बहुत से एक्सपीरियंसेस आपके साथ शेयर नहीं किए हुए हैं। सो, ये स्ट्रगल उन्हें नहीं पता कि कब तक चलेगी, कब तक है, कुछ चीज़ें हैं जो उन्होंने आपके साथ शेयर नहीं की हुई हैं। सो, इस वक्त ये इंसान थोड़े से गार्डेड इसीलिए हैं कि आपके सवालों के जवाब उनके पास में भी नहीं हैं, बट वो ये सोच रहे हैं कि विद टाइम चीज़ें ठीक हो जाएंगी डिवाइन टाइम के साथ। और आपको पता है कि नाइट ऑफ पेंटिकल्स एक बहुत स्लो मूविंग एनर्जी है। सो ये इंसान इरादा रखते हैं आपकी तरफ वापस आने का और आपसे you know आपसे दूर जाने का उन्होंने सोचा ही नहीं है। मुझे उनकी एनर्जी में ये नज़र नहीं आ रहा कि वो ये फ़ैसला कर चुके हैं कि वो आपसे दूर चले गए हैं, और वो ये भी नहीं सोच रहे कि ये ब्रेकअप, ये सेपरेशन परमानेंट है। दे फील के ये चीज़ें आपकी सॉर्ट आउट आप लोगों के दरमियान हो जाएंगी। सो आपके पर्सन के दिमाग में या दिल में मुझे प्रेशर नज़र नहीं आ रहा है कि वो आ, परेशान है। मुझे परेशान नज़र नहीं आ रहे हैं ये इंसान। अपनी लाइफ स्ट्रगल की वजह से परेशान थोड़े से हो सकते हैं, जो भी उनकी लाइफ में चल रहा है। मे बी वो काफ़ी ज़्यादा अपनी जॉब के हवाले से स्ट्रगल कर रहे हैं, उनका जो काम है उसमें वो थोड़ी सी स्ट्रगल कर रहे हैं। लेकिन इस कनेक्शन की अगर हम स्पेशली बात करें तो ये इंसान परेशान नहीं है, बिकॉज़ उनकी नज़र में आप लोगों का कनेक्शन ना तो हमेशा के लिए ख़त्म हुआ है, ना आप लोग हमेशा के लिए सेपरेशन में गए हैं। ये एक टेम्परेरी सिचुएशन है, ये परमानेंट सिचुएशन नहीं है आपके पर्सन ये सोच रहे हैं, और चीज़ें ठीक हो जाएंगी। उनके एक सिंपल से टेक्स्ट से चीज़ें ठीक हो जाएंगी, उनको ये लग रहा है। सो वो करेंगे राइट टाइम देख कर, डिवाइन टाइम देख कर आपसे कांटेक्ट करेंगे। <clears throat> बिकॉज़ यस, um, जैसा मैंने आपसे कहा कि आप उनकी विश फुलफिलमेंट है, आपसे प्यार करते हैं वो।
बट चीज़ों को स्लो लेकर चलना चाहते हैं, कैलकुलेट करके चलना चाहते हैं, थोड़ा लॉजिकल इंसान है आपके पर्सन। सो बहुत सोच सोच कर चीज़ों को यू नो आगे लेकर जाना चाहते हैं, बहुत किसी जल्दी में नहीं है। सो पूरा अपना स्वीट टाइम लेना चाहते हैं ये इंसान हर चीज़ में। और उसका रीज़न फिर वही उनकी ज़िंदगी की स्ट्रगल्स हो सकती हैं कि ज़िंदगी में उन्होंने ये सीखा है कि एकदम से जंप नहीं करना किसी भी चीज़ में, सोच समझ कर कैलकुलेट करके उसके सारे आ, उसमें क्या बेनिफिट है क्या नुकसान है, हर चीज़ देख कर चलना है। सो, ये बेसिकली आपके पर्सन का माइंडसेट है। सो, अगर हम breakupsituation की और आपकी separation situation की बात करें तो बात वही है कि ये इंसान <clears throat> प्रेशर फील नहीं कर रहे हैं आपसे सेपरेशन का, बिकॉज दे फील कि ये एक टेम्परेरी सिचुएशन है। और येस, अगर आप में से कोई चेज़ कर रहा है उन्हें तो भी ये सबसे बड़ी वजह हो सकती है कि वो प्रेशर फील नहीं कर रहे हैं। सो, आप उन्हें चेज़ करना बंद कर दें। ये मैसेज ख़ास उन्हीं के लिए जो चेज़ कर रहे हैं। ऑब्वियसली सब लोग तो चेज़ नहीं कर रहे होंगे, बट जो कर रहे हैं आप चेज़ करना बंद कर दें। मतलब ये है कि उनको टेक्स्ट करना, उनको कॉल्स करना छोड़ दें। लेट्स सी ये इंसान और क्या फील कर रहे हैं, क्या सोच रहे हैं इस breakup separation situation में। So we have guilt and then we have faith. So ये इंसान, इनको थोड़ा विद गिल्ट कार्ड ऑब्वियसली बड़ा क्लियर है हमारे पास कि उनको गिल्ट होता है, उन्हें इस बात का गिल्ट है कि वो बहुत मे बी टाइम लगा रहे हैं या इसमें जो भी उनकी मिस्टेक है वो आपको समटाइम्स हर्ट कर जाते हैं, आपकी फीलिंग्स को सीरियसली नहीं ले पाते हैं या आपकी फीलिंग्स को अंडरस्टैंड नहीं कर पाते हैं, लेकिन उन्हें पूरा यकीन है विद दिस कार्ड कि आप उन्हें माफ़ कर देंगे। उन्हें पूरा यकीन है कि चीज़ें फिर से ठीक हो जाएंगी, उन्हें बहुत ज़्यादा एफर्ट नहीं करनी पड़ेगी आपको मनाने के लिए, आप उनसे दूर नहीं जाएंगे, उन्हें ये एक बड़ा कॉन्फिडेंस है आपके ऊपर। सो, इनको गिल्ट होता है जब भी ये आपको टाइम ज़्यादा नहीं दे पाते हैं, आपके साथ नहीं होते हैं, आपके साथ फेयर नहीं हो पाते हैं, मेनली जब वो आपकी फीलिंग्स को अंडरस्टैंड नहीं कर पाते हैं। वो इसलिए बिकॉज आपके पर्सन, जैसा मैंने कहा कि बहुत लॉजिकल कैलकुलेट करके चलते हैं और आप थोड़ा इमोशनल हैं ज़्यादा, सो वो आपके इमोशंस को कभी कभार अंडरस्टैंड नहीं कर पाते हैं और इस बात में उन्हें दुख होता है कि वो नहीं कर पाते हैं। सो वो आपको हर्ट करने के लिए ऐसा नहीं करते हैं, बस वो नहीं कर पाते हैं कभी कभार आपको अंडरस्टैंड। सो लेट्स सी ये इंसान और क्या सोच रहे हैं, क्या फील कर रहे हैं। एंड आई ऑल्सो फील कि ये इंसान गिल्ट में जाना नहीं चाहते। अगर आप उन्हें डांटेंगे, ब्लेम करेंगे किसी चीज़ के लिए, ये इंसान आपसे और दूर भागेंगे, बिकॉज जब आप उन्हें कोई चीज़ बार बार रियलाइज़ कराएंगे उन्हें और ज़्यादा गिल्ट होगा और ये गिल्ट वाली फीलिंग यू नो अच्छी नहीं लगती है किसी को भी। सो ये इंसान आपसे दूर भागेंगे अगर उन्हें इतना ज़्यादा गिल्ट महसूस होगा, बिकॉज फिर वो ये समझेंगे कि मे बी वो आपको कभी खुश कर ही नहीं सकते, तो उन्हें फिर आपकी ज़िंदगी से चले ही जाना चाहिए क्योंकि वो इसमें क्वालिटी ऐड नहीं कर पा रहे हैं। So we have angel of strength, ये है नंबर फिफ्टी, ये है थर्ड चाक्रा, नंबर 37 ये सोलर प्लेक्सस चाक्रा है। सो यहाँ पर लियो बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। फिर है गॉडेस ऑफ द मून। कोई हाईली इंटेलिजेंट इंटेलेक्चुअल हो सकता है, कोई लॉयर हो सकता है, adjacent possibilities. So I do feel कि ये इंसान में भी अपने करियर को लेकर डिफरेंट ऑप्शंस पर गौर कर रहे हैं, डिफरेंट चीज़ों के बारे में सोच रहे हैं, बिकॉज आई डू फील कि वहाँ पर वो थोड़ी सी स्ट्रगल कर रहे हैं अपने वर्क सिचुएशन को लेकर में भी आपके पर्सन थोड़ी सी स्ट्रगल कर रहे हैं, तो वो सोच रहे हैं कि इस इस सिचुएशन में से वो कैसे निकल सकते हैं और क्या पॉसिबिलिटी है, कैसे बेहतर कर सकते हैं अपनी फाइनेंशियल सिचुएशन को, अपनी लाइफ को ओवरऑल। उसके अलावा अगेन ये इंसान बहुत स्ट्रॉन्ग हैं, बहुत कॉन्फिडेंट हैं। मुझे सैडनेस नज़र नहीं आ रही है उनकी एनर्जी में। थोड़ा थोड़ा गिल्ट होता है उन्हें कि वो आपको टाइम नहीं दे पाते हैं, बट स्टिल दे फील कि आपका बॉन्ड, आपका कनेक्शन बड़ा स्ट्रॉन्ग है। ये इंसान बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंट हैं, ये आपकी तरफ आएंगे डेफिनेटली। सो आप उनके लिए मे बी एक मिस्ट्री हैं इस प्रेजेंट टाइम में, एंड ऑफ कोर्स वो भी आपके लिए मिस्ट्री हैं कि पता नहीं वो क्या सोच रहे हैं क्या नहीं। किसी के बाल बहुत खूबसूरत हो सकते हैं, मे बी आपको मेकअप करने का बहुत शौक़ है अगर आप फ़ीमेल हैं, उन्हें बड़ा अच्छा लगता है जब आप मेकअप करते हैं मे बी, या आपको लगता होगा अच्छा उनके फेस पर अगर आप फ़ीमेल के लिए देख रहे हैं। बट एनीवे ये इंसान आपसे बात करेंगे, आपसे कांटेक्ट करेंगे और आप लोगों की ये जो भी separation situation है ये बिल्कुल टेम्परेरी है। सो, देखते हैं कि आपके पर्सन नेक्स्ट क्या एक्शन ले सकते हैं। सो, ये इंसान सोच रहे हैं आपके बारे में और ख़ुश भी होते हैं जब आपके बारे में सोचते हैं, बहुत अच्छा फील होता है उन्हें और थोड़ा हंसते भी हैं कि आप कैसे उनसे नाराज़ हैं। सो, ये इंसान आ, परेशान नहीं है। लेट्स सी कोई एक्शन लेंगे या नहीं। We have co create and peace. Yes, बहुत क्लियर हमारे पास मैसेज है। ये नंबर 23 है और ये नंबर 40 है। सो यस, ये इंसान ऑब्वियसली आपके साथ सुलह करना चाहते हैं, पीस बनाना चाहते हैं, विद द को क्रिएट एक नई शुरुआत चाहते हैं, फिर से एक नई शुरुआत चाहते हैं। मुझे ऐसा लग रहा है कि आप लोगों के दरमियान कुछ ऐसा नहीं हुआ कि जो ठीक हो ही ना सके। आई फील कि ऐसी छोटी मोटी लड़ाइयाँ आपकी पहले भी होती रहती हैं और इस तरह पहले भी हो चुका है ब्रेकअप, सेपरेशन, बट फिर आप दोनों एक साथ हो गए। सो आई डू फील कि ये इंसान फिर से आपकी ज़िंदगी में आना चाहते हैं। ये इन्होंने, उनके जहन में ये है ही नहीं कि वो आपकी ज़िंदगी से निकल गए हैं, ये बस ऐसे ही चंद दिनों की आपकी नाराज़गी है जो कि ख़त्म हो जाएगी। सो ये मैसेजेस उन्हीं लोगों के लिए हैं जिनकी गट फीलिंग, जिनकी इंटुइशन उन्हें बता रही है कि ये मैसेजेस उनके लिए हैं। सो कई लोग कमेंट सेक्शन में कहते हैं कि हमें तो कई साल हो गए हैं, वो तो कभी नहीं आएगा। सो आपको आपकी यूनिक सिचुएशन का पता है और हमेशा अपनी इंटुइशन को यूज़ किया करें कि कौन सा मैसेज आपके लिए है और कौन सा नहीं है। सो आई डू फील कि ये <clears throat> नाराज़गी चंद दिनों की ही है आपकी, आपके पार्टनर से, वो आपको मना लेंगे। Let's see what more.
क्या एक्शन लेंगे ये इंसान? सो, कोई मैसेज करेंगे विद दिस बर्ड, ये मैसेज का साइन भी है। We have calling in your soulmate and romantic feelings. So yes, आप देखें ना, इसमें <clears throat> बहुत ही क्लियर हमारे पास मैसेज आ रहा है कि ये इंसान ऑब्वियसली बहुत ज़्यादा आपसे प्यार करते हैं, रोमांटिक फीलिंग्स हैं और इस पर लिखा है your feelings are real and worth exploring. इसका मतलब ये है कि यस, ये इंसान इन फीलिंग्स को एक्सप्लोर करेंगे। And calling in your soulmate में भी आप उन्हें मैनिफेस्ट कर रहे हैं या वो भी आपको मैनिफेस्ट कर रहे हैं। ऑब्वियसली आप दोनों इस वक्त एक दूसरे के बारे में सोच रहे हैं और एक दूसरे के सोलमेट हैं। सो डेफिनेटली ये इंसान आपसे कम्युनिकेट करेंगे। <coughs> Excuse me, let's see उनका नेक्स्ट एक्शन। कम्युनिकेशन होने वाली है, टेक्स्ट मैसेज, <coughs> टेक्स्ट मैसेज के थ्रू, कॉल के थ्रू आप लोगों की सुलह होगी। फेस टू फेस नहीं, कॉल के थ्रू, टेक्स्ट मैसेज के through. So we have a win-win outcome is forecast. You are very close to achieving your goal. Full moon in Libra. So हो सकता है कि आप किसी लीब्रा से डील कर रहे हैं, बट ज़रूरी नहीं भी है। सो, इसका मतलब यह है कि जो भी सिचुएशन होगी, जो भी एंड रिजल्ट होगा, आप दोनों के लिए फ़ायदेमंद होगा। और इसका ये मतलब भी है कि आपकी हर हाल में जीत है। इसका ये मतलब भी है कि आपके हाईएस्ट गुड में ही होगा जो भी होगा, और बल्कि सबके हाईएस्ट गुड में होगा। सो आई फील कि बहुत पॉजिटिव वे में आप लोग आगे बढ़ रहे हैं और मेनली मैसेज यही आ रहा है कि आप दोनों की ये जो ब्रेकअप और separation situation है ये टेम्परेरी है। ये इंसान बहुत जल्दी आपको मना लेंगे। और देखें इसके ऊपर लिखा है you are very close to achieving your goal. ये मैसेज उन लोगों के लिए है जो मैनिफेस्ट कर रहे हैं। सो आपके लिए ये साइन है इस रीडिंग में यूनिवर्स की तरफ से कि यस, आप बहुत जल्दी मैनिफेस्ट करने वाले हैं। अगर आप विजुअलाइज कर रहे हैं, अफर्म कर रहे हैं, बहुत जल्दी आप मैनिफेस्ट कर लेंगे। सो लेट्स सी और आपके लिए क्या गाइडेंस आ रही है। फिर हम आपके लिए चैनल्ड मैसेजेस भी देखेंगे। सो, इस पर लिखा है balance. Love is not always about agreeing just for the sake of it. A great relationship is one that both supports and challenges. So balance आएगा आपके कनेक्शन में। और इस पर जैसा कि लिखा है कि इट्स नॉट अबाउट ऑलवेज कि आप एक ही चीज़ पर एग्री करें, आप दोनों में डिफरेंसेस होंगे, बट यस एक दूसरे को सपोर्ट करके, एक्सेप्ट करके आपको चलना होगा। And then power, you instinctively know what is right for you and you have the power to say no और to walk away at any time. So you have the power, आपकी फ्री विल है, आप जब चाहें <clears throat> वॉक अवे कर सकते हैं, आप जो चाहें डिसीजन अपने लिए ले सकते हैं, आपके पास आपकी पावर है। कभी भी ये ना समझें कि आप बाउंड हैं, ये मत समझें कि वो आपका सोलमेट है, नहीं वो मेरा ट्विन फ्लेम है, मैंने उसको नहीं छोड़ना। वाई? अगर कोई चीज़ आपको ठीक नहीं लग रही है, आपकी एनर्जी के लिए अच्छी नहीं है, आप उसको छोड़ दें, no matter what. So you have the power, आप बाउंड नहीं है, कोई आपको फोर्स नहीं कर सकता है। And same goes for your person, उनको भी आप फोर्स नहीं कर सकते हैं, सबकी फ्री विल है। <clears throat> सो लेट्स सी, Two more cards. So we have reconsider and yes. So I do feel कि अगर तो ब्रेकअप आपके पर्सन की वजह से हुआ, वो रिकंसिडर कर रहे हैं अपने फ़ैसले को, एंड येस वो वापस आएंगे आपकी ज़िंदगी में डेफिनेटली। आप लोगों की ये सिचुएशन, अ, टेम्परेरी है, जैसा मैं पहले ही आपसे कह रही थी। और इसका ये मतलब है कि अगर आपने कोई फ़ैसला ले लिया तो आप रिकंसिडर करें, आप इस बात को रिकंसिडर करें कि आप इस कनेक्शन में रहना चाहते हैं वाकई या नहीं रहना चाहते हैं। <clears throat> सो लेट्स सी, ये इंसान अगर अभी आपसे कुछ कहते तो क्या कहते? चैनल्ड मैसेजेस। सो इस पर लिखा है I want a new beginning with you. So yes, यही बात है, शुरू से हम इस रीडिंग के यही, आ, बात कर रहे हैं, यही नज़र आ रहा है। यस, ये इंसान आपके साथ एक नया स्टार्ट चाहते हैं। Thinking about you all the time, ये इंसान बहुत ज़्यादा आपके बारे में सोच रहे हैं। Let go of resentment. So आप अपने दिल से गुस्सा, नफ़रत, रिजेंटमेंट सब निकाल दें, वो आपसे ये कह रहे हैं। I remember every detail of that day. ये जो भी दिन था आपके ब्रेकअप का था या पहली दफ़ा आपकी मुलाकात का था, उनको सारी डिटेल याद है उस दिन की। I fell for you and it was deep. So उन्हें आपसे प्यार हुआ और ये बहुत डीप रहा है हमेशा। I need to look after my family. So ये जो स्ट्रगल है मे बी उनकी फैमिली के हवाले से जिस पर हम बात कर रहे थे, जो शायद उन्होंने आपको नहीं बताई, मे बी उन्होंने अपनी फैमिली को प्रायोरिटी दी, पहले से उनकी ज़िंदगी में स्ट्रगल चल रही थी, बट उन्होंने आपसे भी प्यार का इजहार कर लिया और आप, आपको नहीं पता था कि वो अपनी फैमिली को प्रायोरिटी देंगे, और फिर ऐन वक्त पर उन्होंने कह दिया मेरे लिए तो मेरी फैमिली इंपॉर्टेंट है। किसी के लिए मे बी ये सिनेरियो कुछ इस तरह का हुआ। स्पेसिफिक मैसेज था। I need more time. So आपके पर्सन को थोड़ा सा टाइम और चाहिए कम्प्लीटली आपके लिए रेडी होने के लिए। It's something about something serious, settle down होने के लिए, शादी के लिए उसमें टाइम है, बट ये इंसान आपसे कांटेक्ट बहुत जल्दी कर लेंगे, चीज़ें आप लोगों के दरमियान ठीक हो जाएंगी, बट ये टाइम होना चाहिए, अ, बड़ा डिसीजन लेने के लिए। I am watching from the outside, इसका मतलब है कि वो दूर दूर से आपको देख रहे हैं, मे बी आपके सोशल मीडिया के थ्रू, और लिटरली ये हो सकता है कि आपके घर के बाहर से अक्सर आपको देखने आ जाते हैं। And then you don't know the real me. So कुछ चीज़ें उनकी ज़िंदगी के बारे में आप नहीं जानते, वो कौन है रियली, मतलब कुछ चीज़ें हैं जो आपको नहीं पता, बहुत से सीक्रेट्स हैं, इसीलिए सीक्रेट्स का कार्ड आया था शुरू में। सो हो सकता है कि धीरे धीरे ये इंसान आपको बताएंगे अपने बारे में। सो अब हम आपके येस और नो क्वेश्चन पर आने लगे हैं।
आप अपने क्वेश्चन पर फोकस रखिएगा, हम आपका आंसर देखेंगे। साथ आपके लिए लेटर्स और नंबर्स होंगे। आपका नेम इनिशियल, आपके पार्टनर का, किसी का पूरा नाम भी आ सकता है। Life path number, house number, car number. So let's start. हमारे पास है one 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 C F R E G one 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 H Y B. So आपका आंसर आया है आस्क ए फ्रेंड, अपने किसी दोस्त से पूछें। नेक्स्ट है हमारे पास D nine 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 four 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 G J E G Z N nine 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 eight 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 five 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 T W five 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 I F number seven J N F L B J I D Y O D A A. So ये आपके लेटर्स और नंबर्स हैं, देख लीजिए कैसे आपसे मैच करते हैं। और ये आपकी रीडिंग थी। कुछ भी आपके लिए हेल्पफुल रहा, पसंद आया, मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में। अगर आप नए थे मेरे चैनल पर, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। सो जाते जाते मेरी हमेशा आपके लिए दुआ होती है कि आप अपनी ज़िंदगी में जो भी मैनिफेस्ट करना चाहते हैं, न्यू लव, ट्रू लव, आपकी ज़िंदगी में ज़रूर मैनिफेस्ट हो और ज़रूर होगा, क्योंकि you are worthy of love and you are lovable. अपने आप को ये ज़रूर बताया करें। अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा। I will see you in my next video. Till then, love you lots, bye bye.